Hello traders and welcome back to the video. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे चार इंटरडे Stocks के बारे में जो आप कल ट्रेड कर सकते हो और इन सभी के बीच का लॉजिक और एनालिसिस हम पूरा डिटेल में कवर करने वाले हैं। तो ट्रेडर्स, मैं आपको चार Intraday Stocks प्रोवाइड करूंगा और इन सभी के पीछे का क्या लॉजिक है, क्या एनालिसिस है, ये सब हम देखेंगे और किस stock पर आप कहाँ पे एंट्री ले सकते हो, क्या स्टॉप लॉस रहेगा, क्या टारगेट रहेगा, ये सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं ट्रेडर्स वीडियो। गाइज़ यहाँ पर मैं दो दिन से वीडियो नहीं डाल डाल पा रहा था चैनल पे because मैं यहाँ पे थोड़ा बिजी था, बट अभी रेगुलर वीडियोस आएंगी। तो गाइज़ यहाँ पे मैं बता दूँ आपको कि मैं ऑनलाइन तो नहीं था, बट मैं टेलीग्राम पे आप कुछ पोस्ट करता रहता था, ठीक है, Banknifty और ऑप्शन से रिलेटेड। वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि थोड़ा बिजी था, बिजी चल रहा था, बट अभी मैं फ्री हूँ तो रेगुलर वीडियो आएगी इन इस पर, ठीक है, यूट्यूब चैनल पे। तो जिसको टेलीग्राम चैनल चैनल ज्वाइन करना है वो टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकता है हमारा। वहाँ पे मैं यहाँ पे एक्टिव, यूट्यूब पे मैं एक्टिव नहीं था दो तीन दिन, बट वहाँ वहाँ पे टेलीग्राम पे मैं पूरा एक्टिव था। वहाँ पे मैं आपको यहाँ पे Stocks वगैरह देता रहता था। और Banknifty से रिलेटेड अगर काम करना है आपको, ऑप्शंस में काम करते हो, डेफिनेटली हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो आप। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, उधर मैं पोस्ट डालता रहता हूँ Banknifty के, ठीक है। तो आप उसमें देख के अच्छे प्रॉफिट्स कर सकते हो, ठीक है, हमारे एनालिसिस को समझ कर। तो गाइज़ करते हैं आज का वीडियो स्टार्ट। पहला जो stock रहने वाला है कल के सेशन के लिए वो रहने वाला है हमारा टीसीएस। तो टीसीएस में क्या एनालिसिस है हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल जोन जो मैंने क्रिएट करके रखा हुआ है, तो यहाँ पे इसने मल्टीपल टाइम यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करा हुआ है। आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, देख सकते हो ये फर्स्ट, यहाँ पे फर्स्ट रेजिस्टेंस लिया हुआ है इसने, ये वाला आप देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे एक फर्स्ट रेजिस्टेंस लिया हुआ है, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ, ठीक है। तो अभी जो यहाँ पे ये जो प्राइस है यहाँ पे stock ने यहाँ पे जो अपना रेजिस्टेंस लेवल है यहीं पे यहीं पे क्लोजिंग करी हुई है अपनी। तो यहाँ से कल अगर <clears throat> three six to zero पे निकलता है तो आप बाय कर सकते हो। एंड टारगेट हमारे रहेंगे थ्री सिक्स टू सिक्स का, एंड सेकंड टारगेट हमारा रहेगा थ्री सिक्स थ्री टू का, ठीक है। एंड इसमें एस एल हमारा जो बनेगा वो रहेगा यहाँ पे थ्री सिक्स वन फोर का। तो गाइज़ ये था हमारा कल के लिए फर्स्ट Intraday stock जो आप कल ट्रेड कर सकते हो कल के सेशन में। एंड सेकंड हमारा रहने वाला है Intraday stock मारिको। मारिको में क्या एनालिसिस है हम देख लेते हैं पूरा, यहाँ पे पूरा एनालिसिस देखना तभी आपको समझ में आएगा कि आ, क्या हमारा इसमें एनालिसिस है। तो यहाँ पे मारिको में क्या एनालिसिस है हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल जोन जो मैंने इसमें भी एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है ये, जो कि हमारा लेवल है यहाँ पे, ठीक है, जो कि हमारा 524 और 23 का लेवल है, ठीक है। यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर रहा है अभी मारिको। तो अगर stock कल यहाँ से अप साइड में निकलता है अपसाइड में निकलता है तो आप बाय कर सकते हो। फाइव टू सिक्स पे एंड जो टारगेट हमारे रहेंगे five three zero and second target हमारा रहेगा फाइव थ्री टू का। और इसमें जो एस एल बनेगा वो बनेगा हमारा पाँच सौ बीस, ठीक है? पाँच सौ बीस पे आप इस, इसका स्टॉप लॉस लगा के इसको बाय कर सकते हो पाँच सौ छब्बीस पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियरली कि यहाँ से फॉल करा हुआ था, जो इसने हाई लगाया अपना, यहाँ पे हाई लगाया हुआ इसने पाँच सौ सैंतालीस का, और उसके बाद कंटिन्यूसली यहाँ पे फॉल देखने को मिला है stock के अंदर। यहाँ पे कंटिन्यूसली stock stock में फॉल देखने को मिला है। और यहाँ से एक फ़र्स्ट टाइम रेजिस्टेंस फेस करा इसने, फिर से फॉल करा, ठीक है। यहाँ पे सेकंड टाइम फिर से फॉल करा, थर्ड टाइम एंड अभी फोर्थ टाइम करा हुआ इसने, ठीक है। फोर्थ एंड फिफ्थ टाइम यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे फॉल के बाद एक अच्छा रिकवरी देखने को मिला है हमें। तो यहाँ से कल stock हमें अपसाइड का मूवमेंट देखने को मिल सकता है stock के अंदर। तो आप 526 पे बाय कर सकते हो। टारगेट हमारे रहेंगे 530, 532 एंड जो एसएल हमारा रहेगा वो रहेगा 520 का। तो इसको आप कल ट्रेड कर सकते हो एंड कल के सेशन में। जो हमारा थर्ड इंटरेस्ट stock रहने वाला है वो रहने वाला है महिंद्रा एंड महिंद्रा, ठीक है। थर्ड इंटरेस्ट stock हमारा रहने वाला है महिंद्रा एंड महिंद्रा। महिंद्रा एंड महिंद्रा में क्या एनालिसिस है देख लेते हैं यहाँ पे। गाइस यहाँ पे कंटिन्यूसली कंटिन्यूसली यहाँ से आप देख सकते हो अप ट्रेंड यहाँ में यहाँ पे फंसा हुआ था कुछ आ, कुछ टाइम, ठीक है। यहाँ पे आप ये जो असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न देख रहे हो इसका आज ब्रेकआउट मिल चुका है, बल्कि पिछले सेशन में ही इसका ब्रेकआउट मिल गया था, ठीक है। तो आज जो यहाँ पे ओपनिंग हुई थी इस stock की, तो यहाँ पे gap down gap gap down open हुआ था, बट यहाँ से बहुत अच्छा एक मूव आया है और यहाँ पे एक फॉलिंग वेज पैटर्न देखने को मिला है हमें, ठीक है। आप क्लियरली देख सकते हो फॉलिंग वेज पैटर्न बना हुआ है यहाँ पे। तो अगर कल इसका ब्रेकआउट मिलता है हमें इस साइड अप साइड में, ठीक है, तो अप साइड में आप इसको बाय कर सकते हो एट टू फोर पे एंड टारगेट हमारे रहेंगे आठ सौ तीस, आठ सौ तैंतीस के, ठीक है। जो हमारा एस एल रहेगा आठ सौ अट्ठारह का रहेगा। बाय करो इसको एट टू फोर पे एंड टारगेट हमारे रहेंगे eight three zero and second target रहेगा एट हंड्रेड थ्री थ्री, मतलब eight three three and S L हमारा रहेगा एट वन एट का, ठीक है, आठ सौ अठारह का। तो फॉलिंग वेज पैटर्न बन रहा है, बहुत सही पैटर्न है, मतलब बुलिश पैटर्न इसको बोल बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसमें इसलिए बुलिश है। जो हमारा फोर्थ इंटरेस्ट stock रहने वाला है वो रहने वाला है S B I card. S B I card में क्या एनालिसिस है हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे भी सेम एनालिसिस बन रहा है फॉलिंग वेज पैटर्न का। तो गाइज़ यहाँ से अगर कल आप यहाँ पे देख सकते हो, आ, मतलब बहुत ज़्यादा फॉल करने के बाद एस बी आई कार्ड यहाँ पे हाई लगाया हुआ था अपना, हाई लगाया इसने आठ सौ नब्बे का, नब्बे का, ठीक है। कंटिन्यूसली यहाँ से फिर फॉल करा हुआ करा हुआ है stock ने, आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हो कंटिन्यूसली यहाँ तक फॉल करा है। फिर यहाँ से फॉल करने के बाद थोड़ा रिकवरी देखने को मिला है अभी। आज के सेशन में बहुत अच्छा रिकवरी देखने को मिला और इसने हाई लगाया अपना 825 का। तो यहाँ से फिर stock यहाँ पे रेंज में चला गया, ठीक है, साइडवेज ट्रैवल करा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक फ्लैग के जैसे एक पैटर्न बना हुआ है, ठीक है, फॉलिंग बैच पैटर्न बोलते हैं इसको। तो अगर कल यहाँ से stock 820 पे निकलता है आप बाय कर सकते हो। 820 के ऊपर गुड गुड अपॉर्चुनिटी बनेगी इसमें, इसके अंदर। एंड आप बाय करो 820 के ऊपर एंड देन टारगेट हमारे रहेंगे 825 828 के। एंड मैं यहाँ तक, जहाँ तक बोल, यहाँ तक बोलूँ तो आपको 830 के भी लेवल्स मिल सकते हैं stock के अंदर, ठीक है। तो जो एसएल हमारा रहेगा 814 का रहेगा। सॉरी गाइस, यहाँ पे कुछ मिसिंग हो गया। यहाँ पे जो एसएल बनेगा हमारा वो बनेगा यहाँ पे 816 का, ठीक है। नहीं नहीं सॉरी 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 820 पे आप बाय कर रहे हो, यहाँ पे एसएल हमारा बनेगा 814 का, ठीक है गाइस, सही। तो ये था हमारा फोर्थ इंटरडे stock. जो हमारा फर्स्ट पिक रहने वाला है वो रहने वाला है मारिको, क्योंकि बहुत अच्छा मूव दिया दिया हुआ है आज इसने। एंड फर्स्ट पिक पे के तौर पे Mahindra and Mahindra and second pick जो हमारा रहेगा मारिको रहेगा। तो आप इन दोनों को अच्छे से ट्रैक कर सकते हो कल, जो फर्स्ट पिक और सेकंड पिक के हमारी, इनको अच्छे से आप कल ट्रैक करो एंड बहुत अच्छे प्रॉफिट्स कर सकते हो आप। और जिसको ऑप्शन में काम करना है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकता है। वहाँ पे मैं ऑप्शन रिलेटेड जो चार्ट्स लाइव चार्ट पोस्ट करता रहता हूँ। एंड इक्विटी में काम करते हो तो डेफिनेटली मैं यहाँ से 10-11 बजे के आसपास यहाँ पे एक बाइंग के लिए आपको stock प्रोवाइड कर देता हूँ, ठीक है। तो आप उसमें भी ट्रेड करके बहुत अच्छे प्रॉफिट्स कर, कर सकते हो। तो हमारा टेलीग्राम चैनल डिस्क्रिप्शन में है, जाके ज्वाइन करो एंड अच्छे प्रॉफिट्स कमाओ, ठीक है गाइज़। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी स्विंग ट्रेड का वीडियो भी आने वाला है गाइस, एंड Bank Nifty से रिलेटेड यहाँ पे मैं कॉन्टैक्ट भी डालने वाला हूँ अभी, ठीक है। मतलब वीडियो आने वाला है उसका Bank Nifty से रिलेटेड, क्योंकि एनालिसिस वीडियो है तो आएगा भी, डेफिनेटली आएगा भी थोड़ी देर में। तो उसको अपलोड करने के बाद मैं वो वाला वीडियो शूट करूँगा, उसके बाद उसको भी वहाँ पे डाल दूँगा, ठीक है। जिसको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है जाके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें। एंड जिस पे, जिसके पास ट्रेडिंग और डीमेट अकाउंट नहीं है वो जाके हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से ओपन करवा सकते हो। Zerodha, Upstox and Angel Broking and Groww में भी आप करवा सकते हो ओपन, ठीक है गाइस। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में and till then take care, bye bye.